तो चलिए देखते हैं इस question को कैसे solve करते हैं पहला observation आपका है कि ये linear upon तो proper fraction दिया गया है ना उपर की degree cup है जो भी polynomial 1 degree polynomial नीचे 2 degree polynomial मतलब ये linear upon quadratic है और इसका तरीका तो बड़ा fix होता है कि linear को कुछ ऐसा substitute करते हैं ताकि ये नीचे वाले का derivative plus constant आ जाए d by dx आप quadratic रखते हो और plus sum b अब linear क्या हो गया आपका 5x minus 2 equals to a times d by dx of quadratic मतलब 1 plus 2x और plus 3x square और plus b अब हमें a और b निकालना है से a और ये कितना हो गया आपका 1 का 0, 2x का 2 हो गया और 3x square का 6x हो गया plus b अब दोनों तरब से ये तो आपका आ गया 5x minus 2 से आपका equation number 1 मान ले रहे हैं अब यहाँ पर देखिए a और b निकालना है तो हम लोग क्या करते हैं coefficient compare कर लेते हैं यहाँ से x हा coefficient क्या है आपका इस side से 5 है और उस side से क्या है आपका 6 और साथ पर a multiply होगा तो 6a हो जाएगा constant term देखिए minus 2 है यहाँ पर और इस side में क्या है constant term compare दर 2a है और plus b है तो क्या किया गया यह पहली line equation बनी आपकी x-a coefficient compare करने से दूसरी बनी constant term को compare करने से तो यहाँ से आपका a की value आ गई which is 5 by 6 और यहाँ से a की value place कर देंगे तो क्या हो जाएगा आपके पास minus 2 equals to 2 into 5 by 6 plus b हो गया 2 3 जा 6 b क्या आगया आपका b आपका आजाएगा यह 5 by 3 इधर आएगा minus 2 और minus 5 by 3 3 2 जा 6 और 5 minus 11 by 3 आगया तो यह b की value आ गई ठीक है और यह हम लोग आगे इस्तेमाल करेंगे ठीक है तो यह b equals to minus 11 by 3 लिख के हम छोड़ दे रहा है ठीक है अब क्या होगा यह जो equation 1 है यह इस्तेमाल करेंगे इस linear मतलब 5x minus 2 की place पे ताकि यह इसका derivative आपका यह part आ जाए और दूसरे में जो question split हो वो आपका अलग हो मतलब it could be retain है जे integral could be retain है जे a times 2 plus 6x और plus b whole upon quadratic जो भी इस सीधा-सीधा लिख रहे है 3x square plus 2x और plus 1 dx हो जाएगा अब यह दो integral में break हो जाएगा आपका a times integral of क्या कहेंगे हम लोग 2 plus 6x जो numerator का क्या है denominator का derivative है 3x square और plus 2x और plus 1 dx और plus b times integral of यह क्या हो जाएगा 1 upon this quadratic 3x जब आप question करेंगे तो आपको आदद पढ़ जाएगी यह चीज लेकिन कुछ questions करना पढ़ेगा उसके लिए ठीक है say that is i1 a times i1 plus b times i2 है that is equation number 2 अब i1 integral हम अलग solve कर लेंगे i2 integral अलग solve कर लेंगे तो देखें यहाँ पे where i1 हो गया 2 plus integral of 2 plus 6x upon quadratic कितना है 3x square plus 2x plus 1 dx अब देखें नीचे आले का derivative उपर है हम लोग एक तरह से f dash x upon f x फॉर्म है तो नीचे आले को substitute कर देंगे let 3x square plus 2x plus 1 equals to t तो यह हो जाएगा आपका 6x plus 2 dx equals to dt t का 1 हो गया तो i1 become integral of dt over t और यह क्या होता है log of mod t होता है plus some c1 indefinite constant और t तो हमारा dummy variable था उसको replace करेंगे यह हो जाएगा 3x square plus 2x plus 1 plus c1 ठीक है यह आगया आपका i1 अब इसी तरह से हम क्या निकालेंगे यही पर parallel इसके i2 निकालेंगे तो i2 आपका क्या है i2 is integral of 1 upon quadratic 1 upon quadratic जब भी होता है तो हम लोग क्या करते थे perfect square बनाते थे और फिर वो किसी form से match करता है तो जो quadratic आपका है 3x square plus 2x plus 1 यह क्या लिख देंगे अब यहाँ पर a क्या हो गया आपका a हो गया 3 b हो गया 2 और c हो गया 1 discriminant क्या आजाएगा आपका discriminant आजाएगा b square minus 4ac that could be 2 का square minus 4 into a मतलब 3 into c कितना हो गया आपका 1 हो गया तो यह हो गया minus का 8 आगया है न ध्यान दे सकते हो कि इस absolute value की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि यह quadratic हमेशा ही positive value produce करेगी खेर अब क्या हो जाएगा minus 8 अब यह आप यह में पता होता a times मतलब 3 times क्या लिख सकते हैं हम लो x plus b by 2a और b कितना हो गया आपका 2 upon 2a 2 इंटू 3 का whole square minus d मतलब minus 8 तो यह plus हो जाएगा 8 by 4a square 4a square a का square का मतलब 9 bracket close 4 2 जा 8 तो it could be written है ऐजे 3 times bracket में यह 2 2 कट जाएगा x plus 1 by 3 का whole square और plus इसको square लिखना चाहते हैं तो नीचे 9 को तो हम लिख सकते हैं कि यह 3 का square है है ना लेकिन उपर तो root 2 का square लिखना पड़ेगा root 2 by 3 का क्या हो गया whole square यह quality उसकी जगा पर substitute करें अच्छा यह दिखाना जरूरी नहीं है यह rough work आपका हो सकता है ठीक है तो इस integral को हम लोग आगे proceed कर देंगे i2 become integral of 1 upon 3 times x plus 1 by 3 का whole square और plus root 2 by 3 का whole square dx अब 1 by 3 यह constant है यह चला जाएगा बाहर तो यह बाहर आगया 1 by 3 यहां से हम bracket हडा देते हैं फिर आपका क्या हो जाएगा यह यह किस वाले form से match कर रहा है 1 by x square plus a square से match कर रहा है उसके लिए substitution कर देंगे यहां पर आप फिर से x plus 1 by 3 equals to u लेट कर लेगे हम लोग है ना अब क्या हो जाएगा आपका dx equals to u यह हो जाएगा काफी मतलब थोड़ा patience चाहिए आपको patience रखना पड़ेगा question करने के लिए question आसान है लेकिन patience चाहिए है ना दो question एक तरह से deal कर रहे हैं हम लोग एक ही में यह हो जाएगा आपका i2 it become 1 by 3 integral of du by या 1 by u square plus root 2 by 3 का whole square और यह हो गया आपका du तो क्या हो गया आपका यह किसे match कर रहा है आपका 1 upon x square plus a square से match कर रहा है है ना और इसका 10 inverse होता है ठीक है तो यह क्या हो जाएगा आपका 1 by 3 10 inverse u by a a क्या है आपका root 2 by 3 यह 3 पलट के उपर चला जाएगा तो यहां लिख दे रहे हैं तो यह आपका आगया अब u हमारा dummy variable है है ना तो इसको आप replace करोगे तो u की value आप क्या रखोगे यहां पर तो काफी बड़ा हो गया question 10 inverse of 3 और u का मतलब हो गया आपका x plus 1 by 3 तो जब multiply कर देंगे यहां पर तो यह 3x और plus 1 हो जाएगा upon root 2 और फिर क्या हो गया plus c2 ठीक अब यह आगया i2 तो यहां से आप i2 और यहां से आप i1 और a और b वहां से है ना वो सारी value उठा के equation number किस में रख देंगे 2 में रख देंगे और आपका वो answer हो जागा that is your final answer पर टा ओर एर बार झाल खर बजस